दूसरा सैमुएल सत्रमा बाब और सब लोग जो उसके साथ हैं भाग जाएंगे और मैं फक्त बादशा को मारूंगा और मैं सब लोगों को तेरे पास लोटा लाऊंगा जिस आदमी का तु तालिब है वो ऐसा है के गोया सब लोटाए यूँ सब लोग सलामत रहेंगे ये बात अभी सलूम को और इसराईल के सब बजर्गों को बहुत अच्छी लगी और अभी सलूम ने कहा अब अरकी हवेसी को भी बुलाओ और जो वो कहे हम उसे भी सुने जब हवेसी अभी सलूम के पास आया तो अभी सलूम ने उससे कहा कि अखी ताफल ने तो ये ये कहा है, क्या हम उसके कहने के मताबक अमल करें? अगर नहीं तो तू बता, होसी ने अभी सलूम से कहा कि वो सला जो अखी ताफल ने इस बार दी है, अच्छी नहीं, मा सवाए इसके, होसी ने ये भी कहा, कि तू अपने बाप को और उसके आदमियों को जानता है, कि वो जबरदस्त लोग हैं, और वो अपने दिल ही दिल में उस पर रीचनी की मानिंद, जिसके बच्चे जंगल में छिन गए हों, जला रहे होंगे, और तेरा बाप जंगी मर्द है, और वो लोगों के साथ नहीं ठह और देख, अब तो वो किसी गार में या किसी दूसरी जगहा छिपा हुआ होगा, और जब शुरू ही में थोड़े से कतल हो जाएंगे, तो जो कोई सुनेगा वो यही कहेगा, कि अभी सिलूम के पैरों के दरमियान तो खूनरेजी शुरू है, तब वो भी जो बहादर है, और जिसका दिल शेर के दिल की तरह है, बिलकुल पिघल जाएगा, क्यूंकि सारा इसराइल जानता है के तरह बाप जबरदस्ट आदमी है, और उसके साथ के लोग सूर्मा हैं। सो मैं ये सला देता हूँ के दान से बेर सबा तक के सब इसराइली समुंदर के किनारे की रेत की तरह तेरे पास कसरत से इकठे किये जाएं, और तु आप ही लड़ाई पर जाए। यू हम किसी ना किसी जगहा जहां वो मिले, उस पर जाही पड़ेंगे, और हम उस पर ऐसे करेंगे जैसे शबनम जमीन पर गिरती है। फिर ना तो हम उसे और ना उसके साथ के सब आदमियों में से किसी को जीता छोडेंगे। मा सवाए इसके अगर वो किसी शहर में घुसा हुआ होगा, तो सब इसराईली उस शहर के पास रसियां लेकर आएंगे, और हम उसको खेंच कर दरिया में कर देंगे, यहां तक कि उसका एक छोटा सा पत्थर भी वहां नहीं मिलेगा। तब अभी सलूम और सब इसराईली कहने लगे, कि यह मश्वरत जो अरकी होवेसी ने दी है, अखी तफल की मश्वरत से अच्छी है, क्योंकि यह तो खुदावंद ही से ठहरा दिया था, कि अखी तफल की अच्छी सला बातल हो जाए, ताके खुदावंद अभी सलूम पर बला नाजल करे, तब होवेसी ने सदूक और अभियातर काहनों से कहा, कि अखी तफल ने अभी सलूम को और बनी इसराईल के बज़र्गों को ऐसी ऐसी सला दी, और मैंने ये ये सला दी, सो अब जल्द दवद के पास कहला भेजो कि आज रात को दश्ट के घाटों पर ना ठहर, बलके जिस तरह हो सके पार उतर जा, ऐसा ना हो कि बादशा और सब लोग जो उसके साथ हैं निगल लिये जाएं, और युनितन और अखमीज एन राजल के पास ठहरे थे, और एक लॉंडी जाती और उनको खबर दे आती थी, और वो जाकर दवद को बता देते थे, क्योंके मुनासिब ना था कि वो शहर में आते दिखाई देते, लेकिन एक छोकरे ने उनको देख लिया और अभी सलूम को खबर दी, पर वो दोनों जल्दी करके निकल गए, और बेरियोम में एक शक्स के घर गए, जिसके सेहन में एक कुआ था, सो वो उसमें उतर गए, और उसकी औरत ने परदा लेकर कुए के मुँपर बिचाया, और उस पर दला हुआ अनाज पहला दिया, और कुछ मालूम नह होता था, और अभी सलूम के खादिम उस घर पर उस औरत के पास आए और पूछा कि अखी मेज और युनतन कहा है, उस औरत ने उनसे कहा, वो नाला के पार गए, और जब उन्होंने उनको ढूंडा और ना पाया, तो यरुशलिम को लोट गए, और ऐसा हुआ कि जब ये चल गए तो वो कुएं से निकले और जाकर दाओद बादशा को खबर दी, और वो दाओद से कहने लगे कि उठो और दरिया पार हो जाओ, क्योंके अखी तफ़ल ने तुम्हारे खिलाफ ऐसी ऐसी सला दी है, तब दाओद और सब लोग जो उसके साथ थे उठे और यर्दन के पार गये, और सुब की रोशनी तक उन में से एक भी ऐसा ना था, जो यर्दन के पार ना हो गया हो। जब अखी तफ़ल ने देखा कि उसकी मश्वरत पर अमल नहीं किया गया, तो उसने अपने गधे पर जैन कसा और उठकर अपने शहर को अपने घर गया, और अपने घरा आने का बंदोबस्त करके अपने को फांसी दी और मर गया, और अपने बाप की कबर में दफन हुआ। तब दओद महनाइम में आया, और अभी सलूम और सब इसराइली मर्द जो उसके साथ थे यर्दन के पार हुए, और अभी सलूम ने युआप के बदले अमासा को लशकर का सरदार किया, और अमासा एक इसराइली आदमी का बेटा था, जिसका नाम इत्रा था, उसने नाहस की बेटी अब जेल से, जो युआप की माँ, जर्विया की बेहन थी, सोहबत की थी, और इसराइली और अभी सलूम जलात के मुलक में खैमजन हुए, और जब दओद महना पहुंचा तो ऐसा हुआ, कि नाहस का बेटा सोभी बनी अमोन के रब्बा से, और अमियल का बेटा मकीर, लोद बार से, और बरजली जिलादी राजलेम से, पलंग और चारपाईयां, और बासन, और मिट्टी के बरतन, और गेहुं, और जो, और आटा, और भुना हुआ अन आज, और लोबिये की फलियां, और मसूर, और भुना हुआ चबीना, और शहद, और मक्षन, और भेड बक्रियां, और गाए के दूद का पनीर, दाउद के और उसके साथ के लोगों के खाने के लिए लाए, क्यूंके उन्होंने कहा, कि वो लोग बियाबान में भूके और म क्या से हैं?